हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil Education Point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करते हैं class 10th का Sanskrit और इसका दसवां चैप्टर है mandakini varnam. इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है mandakini varnam पाठस्य रचनाकारः कः अस्ति। यह क्वेश्चन 2018 में पूछा गया है। इसका ऑप्शन है महात्मा विदुर, महर्षि वाल्मीकि, महर्षि वेदव्यास, महाकवि कालिदास। देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन को समझिए कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। mandakini varnam पाठस्य रचनाकारः क अस्ति, यानी mandakini varnam पाठ के रचनाकार कौन है, लेखक कौन है। तो इसका सही आंसर है बी, महर्षि वाल्मीकि, क्योंकि मंदाकिनी वर्णन जो है वह रामायण से ली गई है और रामायण के लेखक जो है महर्षि वाल्मीकि थे। दूसरा क्वेश्चन है रामायणम ग्रंथस्य रचनाकारः क अस्ति, यानी रामायण ग्रंथ के रचनाकार कौन है, लेखक कौन है, किन किसने रचना की है। आपका ऑप्शन है सूरदास, तुलसीदास, वाल्मीकि, वेदव्यास। तो देखिए, रामायण ग्रंथ के रचनाकार जो हैं महर्षि वाल्मीकि हैं, इसलिए आपका सही आंसर है सी, वाल्मीकि। तीसरा क्वेश्चन है अयोध्या कांड कस्य ग्रंथस्य अंश अस्ति। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है अयोध्या कांड कस्य ग्रंथस्य अंश अस्ति, यानी अयोध्या कांड किस ग्रंथ का अंश है। आपका ऑप्शन है रामायणस्य यानी रामायण का, महाभारतस्य महाभारत का, भगवत गीताया यानी भगवत गीता का, रघुवंशस्य रघुवंश का। तो देखिए, अयोध्या कांड जो है कि आपको रामायण से ली, रामायण का अंश है, इसीलिए आपका ऑप्शन ए होगा रामायणस्य। चौथा क्वेश्चन है रघुवंश महाकाव्यम कस्य रचना अस्ति, यानी रघुवंश महाकाव्य की ये रघुवंश महाकाव्य किसकी रचना है। आपका ऑप्शन है महाकवि विभासस्य यानी महाकवि विभास का, कालिदासस्य कालिदास का, चाणक्यस्य यानी चाणक्य का, वाणभट्टस्य यानी वाणभट्ट का। तो देखिए, रघुवंश महाकाव्यम जो है वह कालिदास की रचना है, इसीलिए आपका ऑप्शन बी होगा कालिदासस्य। पांचवा क्वेश्चन है mandakini varnam पाठ किस ग्रंथ से संकलित है। यह क्वेश्चन 2018 में पूछा गया है।
यानी mandakini varnam किस पाठ से संकलित है, यानी इसकी चर्चा किस ग्रंथ में हुई है? रामायण से, महाभारत से, रघुवंश महाकाव्य से, विष्णु पुराण से। तो देखिए मंदाकिनी का वर्णन जो है वह रामायण में किया गया है, तो इसका ऑप्शन है ए रामायण से। छठा क्वेश्चन है, नदियां समुद्र में कैसे मिलती है? यह क्वेश्चन 2018 में पूछा गया है। आपका ऑप्शन है नाम को छोड़कर, रूप को छोड़कर, नाम और रूप दोनों को छोड़कर, बिना किसी को छोड़े। तो देखिए नदियां जो है समुद्र में मिलती है वो अपना रूप को छोड़ करके मिलती है, इसीलिए आपका ऑप्शन बी सही है, रूप को छोड़कर। सातवां क्वेश्चन है, वनवास प्रसंग में राम सीता लक्ष्मण के साथ कहाँ पहुँचते हैं? यह क्वेश्चन 2019 में पूछा गया है। यानी जब राम को वनवास हुआ था तो राम और सीता और लक्ष्मण कहाँ पहुँचे थे? आपका ऑप्शन है विचित्रकूट, स्वर्णकूट, चित्रकूट, पर्णकूट। तो देखिए विचित्रकूट का कहीं भी रामायण में आपका नाम नहीं है, स्वर्णकूट का भी नहीं है, पर्णकूट का नहीं है। ये चित्रकूट एक जगह है, वहीं पर उन लोगों ने पहुँचे हुए थे, तो आपका ऑप्शन सी सही है। आठवां क्वेश्चन है, मंदाकिनी नदी किस पर्वत के निकट बहती है? यह क्वेश्चन 2019 में पूछा गया है। आपका ऑप्शन है मलय पर्वत, मंदार पर्वत, चित्रकूट पर्वत, गृद्धकूट पर्वत। देखिए मंदाकिनी नदी जो है वह चित्रकूट पर्वत के निकट से बहती है, इसीलिए आपका सही ऑप्शन है सी। नौ नंबर का क्वेश्चन है, mandakini varnam पाठ रामायण के किस कांड से संग्रहित है? यह क्वेश्चन 2018 में पूछा गया है। आपका ऑप्शन है अरण्य कांड से, अयोध्या कांड से, किष्किंधा कांड से, सुंदर कांड से। तो देखिए mandakini varnam पाठ जो है रामायण के अयोध्या कांड से ली गई है। दसवां क्वेश्चन है, कालिदास ने किस नदी का वर्णन किया है? यह क्वेश्चन 2020 में पूछा गया है। आपका ऑप्शन है बूढ़ी गंगा, मंदाकिनी, यमुना, कावेरी। तो इसका सही आंसर है बी मंदाकिनी। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, mandakini varnam पाठ में किस नदी का वर्णन है?
यानी mandakini varnam पाठ में किस नदी का वर्णन किया गया है? यह क्वेश्चन 2020 में पूछा गया है। आपका ऑप्शन है मंदाकिनी, यमुना, सरस्वती, सरयू। तो इसका सही आंसर ए है, मंदाकिनी नदी का ही वर्णन किया गया है। और आपका 12 नंबर का क्वेश्चन, वाल्मीकि रामायण से कौन सा पाठ संकलित है? यह क्वेश्चन 2020 में पूछा गया है। आपका ऑप्शन है विश्व शांति, कर्णस्य दानवीरता, नीति श्लोका, mandakini varnam. तो इसका सही आंसर है डी, mandakini varnam. दोस्तों, यह video आपको कैसा लगा? video को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबा दें जिससे कि video सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले video में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।